हेलो एवरीवन, तो आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं कि हम Flutter ऐप्स में स्क्रीनशॉट को अलाउ या ब्लॉक कैसे करें। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगे तो इसे लाइक करें। तो स्क्रीनशॉट बाय डिफ़ॉल्ट अलाउड रहते हैं, तो अगर हमें इसे ब्लॉक करना है तो उसके लिए हमें एक पैकेज इंस्टॉल करना पड़ेगा जो कि है Flutter विंडो मैनेजर। तो इससे हम स्क्रीनशॉट को ब्लॉक या अलाउ कर सकते हैं। तो अभी हमारे पास ऐप में सिंपल एक ऐप बार है और नीचे एक स्क्रीनशॉट अलाउड टेक्स्ट है और उसके नीचे एक रेस्ट बटन है जिससे हम स्क्रीनशॉट को अलाउ या ब्लॉक करेंगे। तो स्क्रीनशॉट का स्टेटस चेक करने के लिए हम यहाँ पर एक बूलियन वेरिएबल बनाएंगे। तो इसकी इनिशियल वैल्यू को हम ट्रू रखेंगे क्योंकि बाय डिफ़ॉल्ट स्क्रीनशॉट अलाउड रहते हैं। फिर उसके बाद हम एक वॉइड फंक्शन बनाएंगे जिसमें हम स्क्रीनशॉट को ब्लॉक या अलाउ करने की फंक्शनैलिटी लिखेंगे। फिर इसके अंदर हम एक if condition लगाएंगे जिसमें हम चेक करेंगे अगर स्क्रीनशॉट अलाउड है तो हम स्क्रीनशॉट को ब्लॉक करेंगे। तो हमें स्क्रीनशॉट को ब्लॉक करने के लिए flutter window manager dot add flag function को कॉल करना है और स्क्रीनशॉट को ब्लॉक करने के लिए हम ऐड फ्लैग के अंदर flutter window manager dot flag secure pass कर देंगे जिससे कि स्क्रीनशॉट ब्लॉक हो जाएंगे डिवाइस के लिए। और एल्स में हम स्क्रीनशॉट को अलाउ करेंगे। तो स्क्रीनशॉट को दोबारा से अलाउ करने के लिए हमें flutter window manager dot clear flag function को कॉल करना है जिससे कि हमने जो ये फ्लैग ऐड किया था उसको हम रिमूव कर देंगे। इसके बाद हमारा स्क्रीनशॉट अलाउ हो जाएंगे। फिर उसके बाद हम सेट स्टेट को कॉल करेंगे। तो यहाँ पे हमने स्क्रीनशॉट को अलाउ और ब्लॉक करने का फंक्शन बना लिया है। फिर उसके बाद हम बटन के ऑन प्रेस्ड में टॉगल स्क्रीनशॉट फंक्शन को कॉल कर देंगे। फिर उसके बाद हम यहाँ पर टर्नरी ऑपरेटर में चेक करेंगे अगर इस स्क्रीनशॉट अलाउड की वैल्यू ट्रू है तो हम यहाँ पर स्क्रीनशॉट अलाउड पास कर देंगे और अगर इसकी वैल्यू फॉल्स है तो हम स्क्रीनशॉट ब्लॉक्ड पास कर देंगे। तो यहाँ पर हम बटन के टेक्स्ट में भी टर्नरी ऑपरेटर लगाएंगे स्क्रीनशॉट अलाउड। अगर स्क्रीनशॉट अलाउ है तो हम यहाँ पर ब्लॉक स्क्रीनशॉट पास कर देंगे और अगर स्क्रीनशॉट अलाउड नहीं है तो हम अलाउ स्क्रीनशॉट पास कर देंगे। तो अभी हमारे फ़ोन में स्क्रीनशॉट अलाउड है और यहाँ पे स्क्रीनशॉट शो भी हो रहा है। तो अगर अब मैं स्क्रीनशॉट को ब्लॉक करता हूँ तो यहाँ पर वीडियो भी ब्लैंक रिकॉर्ड हो रही है और हम स्क्रीनशॉट भी नहीं ले पा रहे हैं। तो अगर अब मैं स्क्रीनशॉट को अलाउ करूँगा तो यहाँ पर हमें वीडियो भी दोबारा शो हो रही है और हम स्क्रीनशॉट भी ले पा रहे हैं। तो अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी तो इसे लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।